तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके साइट पे HYVA आती है, मैं ट्रक की लॉरी की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, जब आपके साइट पे HYVA आती है और उसके अंदर सैंड भरा हुआ है तो आप उसका मेजरमेंट कैसे करोगे, एक्चुअल तरीका क्या है, क्या एक्चुअल प्रोसेस है, वो मैं आज आपको पूरे डिटेल में यहाँ पे समझाऊंगा। तो आपको वीडियो एंड तक देखना है। अगर आप लोग जानना चाहते हो कि सैंड आपके साइड पे लॉरी में आ रहा है, ट्रक में आ रहा है, तो उसको कैसे मेजर करना है, तो उसमें मैंने एक वीडियो बनाया था, वो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दिया है। वो वीडियो आप लोग के द्वारा बहुत ज्यादा पसंद किया गया, लाखों व्यूज है उस पर। बट उस लाखों में पांच छह बंदे ऐसे भी थे वो थोड़ा भड़क गए थे। क्यों भड़क गए थे? क्योंकि वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया था। क्योंकि आप लोग जानते ही हो, मैं यहाँ पे शॉर्टकट तरीका नहीं बताता हूँ। वो लोग बोल रहे थे कि वो वीडियो आप चाहते सर कि वो दो से पांच मिनट में भी खत्म कर सकते थे, बट मैं आपको बताना चाहूंगा कि वो वीडियो मैं चाहूं तो दस सेकंड में खत्म कर सकता था, पांच मिनट नहीं दस सेकंड में खत्म कर सकता था। अगर एक्सेल में मैं बैठा हूं ना, जस्ट वैल्यू बैठाऊंगा तो वो तो टाइम नहीं लेगा, दो से तीन सेकंड लेगा और उसको उसका आंसर आप लोग के सामने रख देगा। लेकिन उसका फायदा क्या जब मैं समझा ही नहीं पाऊं, तो वीडियो थोड़ा बड़ा होगा ना। मैं अगर प्रोसेस पे प्रोसेस अगर समझा दूं तो आप खुद से ही कर लोगे। तो यहाँ पे मेरा मेन मकसद है आपका बेसिक क्लियर करना, ये नहीं कि जो बहुत अच्छे हैं उसको और अच्छा करना, क्योंकि जो बहुत अच्छे हैं उसको तो मैं कर नहीं सकता हूं। मैं एक नॉर्मल इंजीनियर हूं और मैं एक नॉर्मल स्टूडेंट की तरह सोचता हूं कि एक बच्चे को कैसे समझाएंगे तो वो उस चीज को कर पाएगा, कर पाएगा। ये नहीं कि कितनी जल्दी कर पाएगा, कितनी जल्दी कर पाने के लिए चैनल नहीं है, सिखाने के लिए चैनल है। तो मान लीजिए आपके साइड पे एक HYVA आई हुई है। अब HYVA में क्या होता है ना कि देखिए, HYVA में ये साइड वर्टिकल होता है, लेकिन ये साइड वर्टिकल नहीं होता है, ये साइड आपका स्लैंट रहता है। स्लैंट मतलब एंगल में रहता है। ये साइड आपका क्या होगा ना कि इधर देखिएगा झुका हुआ रहता है और ये साइड स्ट्रेट रहता है। तो इससे क्या होता है कि जब ये पार्ट झुका हुआ है ना तो ऊपर वाला पार्ट का जो लेंथ है वो ज्यादा होता है और नीचे वाला जो लेंथ होता है वो कम होता है। ऐसे में आपको सैंड मापना है तो थोड़ा गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। तो वही आज मैं आपको समझाऊंगा। प्लस साथ में इंच और फीट का कॉम्बिनेशन में यहाँ पे मापा जाता है, ठीक है। जहां पे आप मिलीमीटर में ले रहे हो तो कोई इश्यू नहीं है, लेकिन ज्यादातर साइट में देखोगे इंच और फीट में इसको मापते हैं। तो वहां पे क्या करते हैं, कुछ बंदे गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले मैं क्या करता हूं, मान लीजिए ये आपका HYVA है, इस हाईवे के ऊपर में यहाँ पे आपका ये सैंड पूरा फिलिंग किया हुआ है, मतलब इसके अंदर में तो फिलिंग है ही, हो सकता है ओवरलोड के कारण थोड़ा सा ऊपर में ऐसा आ गया हो। अगर ओवरलोडेड नहीं है, जस्ट इसके अंदर में भरा हुआ है, तब तो कोई इशू नहीं है, लेकिन मैं मान के चलता हूं कि थोड़ा सा ऊपर पार्ट भी है और यहाँ पे अनइवन सरफेस है, समझ में आ गया, ऐसे भरा हुआ है। जो प्रोसेस होगा वो दोनों ही सेम होगा। अगर आपका पूरा इस लेवल तक सैंड है तो भी यही प्रोसेस फॉलो कीजिएगा जो मैं भी आपको बताने वाला हूं। और अगर सेम लेवल में नहीं है, थोड़ा ऊपर उठा हुआ है, तो भी इसी प्रोसेस को फॉलो करना है जो मैं भी बता रहा हूं, ठीक है। तो मान लीजिए सैंड आपका ऐसे उठा हुआ है, तो सबसे पहले मैं इस बॉक्स को क्या करता हूं, निकाल के यहां पे ड्रॉ कर देता हूं। तो ये देखिए ये इस तरीके से बन गया, ठीक है। देखिए ये वाला पार्ट जो है आपका ये वाला पार्ट है, नीचे वाला जो कम लेंथ का पार्ट है वो ये वाला पार्ट है, ये जो आपका स्लैंट पार्ट है एंगल में वो ये वाला पार्ट हो गया, और ये जो वर्टिकल है वो ये वाला। मतलब इस HYVA का डाला को मैं उठाकर पूरा यहाँ पे रख दिया हूं, समझ में आ गया। अब ये डाला कैसा है देखिए, अगर मैं इसका थ्री डी बनाऊं तो ये बॉक्स टाइप का ऐसा बन जाएगा ना। अब देखिए ये बॉक्स टाइप का ऐसा बन गया, इसके अंदर में आपका सैंड पूरा भरा हुआ है और यहाँ पे कुछ ओवरफ्लो किया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं मेरा ये लेंथ कितना है, ठीक है। तो ये मैं मान लेता हूं यहाँ पे 10 फीट 9 इंची, ठीक है। जिन्हें नहीं पता ये एक साइन और डबल साइन क्या है, अगर सिंगल साइन दे देते हो तो ये फीट में हो जाता है और डबल साइन दे दोगे तो ये आपका इंची में आ जाएगा। तो ये 10 फीट 9 इंची आपका कहां से कहां तक, ये वाला पार्ट जो आपका HYVA का ऊपर वाला लेंथ है ना, ये वाला, ठीक है। अब नीचे वाला आपका जो है वो है आपका आठ छह, मतलब ये वाला है आपका आठ फीट छह इंची मैं मान लेता हूं। आठ फीट छह इंची कहां से कहां तक, ये नीचे वाला पार्ट यहां से लेके यहां तक, ठीक है। अब HYVA का तो हाइट होगा ना, हाइट ही तो मेन है यहाँ पे जो गेम खेलेगा आपके साथ, हाइट में ही आपको ध्यान देना है और ये लेंथ में भी ध्यान देना है जो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो लेंथ हम लोग पता चल गया, ऊपर वाला दस फीट नौ और नीचे वाला आठ फीट छह, ठीक है। अब देखिए जो ये डाला होगा, इस डाला का तो एक विथ होगा ना, ये जो बॉक्स होगा ये डाला का तो एक विथ होगा। ये ट्रक अगर है आपका, मान लीजिए ये ट्रक है, ठीक है, तो इसके अंदर भरा हुआ है आपका बालू, तो ये लेंथ ये लेंथ पता चल गया। अब ये विथ कितना है, ये विथ को मैं मान लेता हूं यहां पे छह फीट, ठीक है, ये मान लिया मैं छह फीट। अब बारी आती है हाइट की, मैं इसी चीज को अब यहां पे रखता हूं। ये बॉक्स है मेरा, ये आपका सैंड क्या है कि ऊपर ओवरफ्लो किया हुआ है। तो अब हाइट मापने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको लकड़ी लेके आना है। ऐसा लकड़ी जो स्ट्रेचेबल ना हो, मतलब जो बेंड ना हो, एकदम रिजिड रहना चाहिए, जो कि एकदम मुड़े उड़े नहीं, समझ में आ गया, मुड़ना नहीं चाहिए। या आप सोलह का सरिया भी ले सकते हो, ठीक है, चलेगा वो भी। तो लकड़ी रहेगा तो ज्यादा है, जो बेंड नहीं करता हो, एकदम रिजिड हो, वो अच्छा रहता है। हम लोग क्या करेंगे, अब ऊपर से क्या करेंगे, उस लकड़ी को क्या करेंगे, अंदर घुसाएंगे। जो मजबूत लकड़ी है उसको अंदर घुसाएंगे, या सोलह का जो सरिया है उसको अंदर घुसाएंगे ऊपर से। अब हम लोग क्या करेंगे, छह सात जगह, हो सकता है चार पांच जगह आप माप लोगे, ठीक है। मिनिमम रीडिंग जो है वो आपका तीन लेना पड़ता है, पांच लोगे तो और अच्छा है। अब कैसे लेना है वो बताता हूं। तो एक बार आप क्या किए, यहां पे मेजरमेंट किए और ये हाइट को आप क्या किए, नोट कर लिए। मान लीजिए ये वाला है आपका एच वन, ठीक है, एच वन आपका आया मान लीजिए पांच फीट दो इंच, ठीक है। आप क्या करोगे, फिर से उस लकड़ी को वहां से निकालोगे, निकाल के दूसरी जगह से कहीं पे आप घुसाओगे, ठीक है। अब वो वाला हाइट जो यहाँ पे आएगा ना, आप घुसाकर फिर क्या करोगे, निकाल दोगे, निकाल के उसको टेपिंग से टेप करके मापोगे कि ये जो जितना घुसा था वो कितना घुसा था। मान लेते हैं इसको मैं एच टू, मैं इसको मान लिया H2, H2 मान लीजिए पांच फीट चार इंची आया, ठीक है, पांच फीट चार इंची हो सकता है। अब क्या किए, वही लकड़ी को या सरिया को निकाल के दूसरी जगह से हम लोग घुसाए, यहाँ पे घुसा कर देख लिए ये कितना आ रहा है, मान लीजिए इसको H3, तो H3 मान लेते हैं, और ये मान लीजिए आपका आया पांच फीट, जस्ट पांच फीट, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट जगह क्या करेंगे, लकड़ी को या रॉड को घुसा के, जो फ्लेक्सिबल ना हो, ये ध्यान रखिएगा, फ्लेक्सिबल आएगा तो आपका जो मेजरमेंट होगा ना वो ज्यादा हो जाएगा, समझ में आ गया। क्योंकि अगर कोई रॉड अगर स्ट्रेट डालोगे तो आपको फिक्स लेंथ मिलता है, लेकिन वही रॉड अगर ऐसे अगर आपका कर्व टाइप में हो जाए तो ये कर्व का जो लेंथ होता है ना ये ज्यादा हो जाता है, तो आपको मटेरियल मिलेगा कम लेकिन पेमेंट करना पड़ेगा ज्यादा। तो ये हिसाब रखिएगा कि फ्लेक्सिबल ना हो, एकदम रिजिड हो, सीधा जाए जो, ठीक है। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट जगह पे पांच छह जगह आप लोग ले सकते हो, मिनिमम तीन लेना पड़ता है। अब वो तीनों हाइट को लेके ना आपको उसका एवरेज निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो एवरेज कैसे निकालते हैं, एवरेज निकालने का जैसे मैं मान लेता हूं मुझे हाइट निकालना है यहाँ पे, तो हाइट निकालेंगे तो एवरेज क्या होगा, H one plus H two plus H three. अब इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ सैंपल जितना लिए थे, कितना यहाँ पे हम लोग हाइट लिए थे, एक दो तीन, तीन लिए थे ना, तो यहाँ पे थ्री से डिवाइड कर देंगे। अगर वही हम लोग सैंपल हाइट हम लोग लिए होते पांच, H one H two H three H four H five, तो डिवाइड करते हैं हम लोग फाइव से, समझ में आ गया। तो जितना बार आप एच लोगे उतना से डिवाइड कर देना है थ्री से। अब यहीं पे गलती करते हैं सब लोग, हम लोग क्या करेंगे ना, एच वन की जगह डायरेक्ट फाइव टू बैठा देते हैं। नहीं, देखिए ये फाइव फीट दो इंची है ना, हम लोग को पहले ये टोटल को फीट में कन्वर्ट कर देना है। तो ये फीट में टोटल कन्वर्ट कैसे होगा, पांच फीट तो रहेगा ही, ठीक है, प्लस ये जो दो इंची है ना, ये दो इंची, इसको हम लोग को फीट में कन्वर्ट करना होगा, समझ में आ गया। तो इंची से जब फीट में कन्वर्ट करते हैं ना तो उसको ट्वेल्व से डिवाइड कर देते हैं, समझ में आ गया। तो ये मेरा कितना है, पांच फीट का पांच फीट लिख दिए, अब प्लस डाल दो, प्लस डाल के क्या करो, दो इंची जो है ना, दो इंची को आप बारह से डिवाइड कर दो। जैसे बारह से डिवाइड करके जो वैल्यू यहाँ पे आएगा ना वो फीट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए ये पहले डबल साइन था, अब वो सिंगल साइन में कन्वर्ट हो गया है। क्यों? क्योंकि हम लोग बारह से इसको डिवाइड कर दिए हैं। तो यह वैल्यू कितना देगा, देखिए पांच फीट प्लस टू को ट्वेल्व से डिवाइड कीजिए। चलिए कैलकुलेटर में करके देखते हैं, टू डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, यह आता है आपका पॉइंट वन सिक्स सिक्स, ठीक है। तो zero point one six six इसको ऐड करोगे तो कितना आएगा आपका, ये फीट में आ गया पॉइंट वन सिक्स सिक्स फीट हो गया है, ठीक है। अब इसको ऐड करो तो कितना आएगा, five point one six six feet. तो पांच फीट दो इंची के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, five point one six six feet, समझ में आ गया। तो ये लिख दिया अब हम लोग five point one six six feet, समझ में आ गया। उसी तरीके से H2 आप लोग निकालेंगे तो H2 का हमारा क्या होगा, ये तो हमारा है पांच फीट प्लस चार इंची जो है ना, फोर इंची को कन्वर्ट कीजिए आप लोग फीट में, तो फोर डिवाइडेड बाई ट्वेल्व कर दीजिए, कितना आएगा पॉइंट थ्री थ्री थ्री, तो जीरो पॉइंट थ्री थ्री थ्री, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, तो five point three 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 feet, ठीक है। तो मेरा एच टू कितना आ गया, एच टू आ गया मेरा five point three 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 feet. समझ में आ गया। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे एच थ्री अब निकालना है। एच थ्री मेरा कितना था, एच थ्री जस्ट पांच फीट था, इसको मैंने कोई इंची में लिया ही नहीं था, तो एच थ्री मेरा पांच फीट रहेगा, ठीक है। तो डाल दो यहाँ पे पांच फीट प्लस फाइव फीट, ठीक है। सबको फीट में कन्वर्ट कर दिए, आप डिवाइडेड बाई थ्री कर दीजिए, तो ये देख लीजिए कितना आएगा, तो कितना आया 5.166 फीट। ये आपका एवरेज होके हाइट आ गया, और यही हाइट को लेके हम लोग क्या करेंगे, काम करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं। हम लोग के पास सारा इंग्रेडिएंट्स मिल चुका है। इंग्रेडिएंट्स मतलब जिससे हम लोग खाना बनाने वाले हैं, मतलब जिससे हम लोग वॉल्यूम निकालने वाले हैं इस HYVA का। मतलब हम लोग के पास एल आ गया, एच आ गया और डब्ल्यू तो हम लोग को छह फीट यहाँ पता है। तो देखिए इस HYVA का वॉल्यूम निकालेंगे कैसे, हम लोग जानते हैं वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है, L into B into H। कहीं भी जाओगे तो यही होगा formula, L into B into H, जो जनरल फॉर्मूला है, length into breadth into height. तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एल निकालते हैं। अब लेंथ में यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि भैया यहाँ पे तो दो लेंथ है, एक बड़ा लेंथ है, एक छोटा लेंथ है। तो इस तरीके को हम लोग बोलते हैं ट्रेपेजियम पार्ट, ठीक है। इसका हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से निकाल लेंगे लेंथ। देखिए length is equal to L one plus L two by two, समझ में आ गया। एवरेज कर लेंगे लेंथ का, ऊपर वाला लेंथ और नीचे वाला लेंथ का एवरेज कर देंगे, L one plus L two by two. ऊपर वाला जो लेंथ था मेरा बड़ा वाला, उसको मैं एल वन मान लेता हूं और नीचे वाला जो है उसको एल टू मान लेता हूं, ठीक है। तो चलिए एल वन की जगह हम लोग पुट करते हैं 10.75। अब आप लोग बोलोगे भैया ये 10.75 कहां से आ गया, यहाँ पे तो 10 फीट 9 इंच है। तो इसी चीज को मैं क्या किया, कन्वर्ट करके डायरेक्ट डाल दिया हूं। जैसे 10 फीट 9 इंच है ना, तो मैं यहाँ पे देखिए लिख रहा हूं, ये आया 10 फीट 9 इंच, ठीक है। इसको कन्वर्ट करो टोटल को फीट में, तो 10 फीट तो रहेगा ही, प्लस 9 इंच को हम लोग फीट में कन्वर्ट कीजिए, तो 9 डिवाइडेड बाई 12, अब ये फीट बन गया। तो करके देख लीजिए 0.75, 0.75 फीट, इसको ऐड करेगा तो कितना आएगा 10.75 फीट। देखिए यही 10.75 फीट मैंने यहाँ पे बैठाया है। तो क्लियर हो गया, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, लास्ट में मैं आप लोग को स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगा, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना इसका, ठीक है। अब देखिए L2 मेरा कितना था, 8 फीट 6 इंच, ठीक है। तो वही 6 को 12 से डिवाइड कर देना और उसको ऐड कर देना 8 में, तो ये आ जाएगा आपका 8.5 फीट, ठीक है। डिवाइडेड बाई 2 कर दोगे ना इसको तो ये आपका आएगा यहाँ पे 9.625, दोनों को ऐड कीजिए, 2 से डिवाइड कीजिए, आएगा आपका 9.625 फीट, ठीक है। तो L मेरा निकल गया 9.625 फीट। अब ब्रेथ की बात करते हैं, तो ब्रेथ हम लोग को तो पता ही था, जो ट्रक का हम लोग का जो ब्रेथ है ना, ये वाला जो डाला है वो कितना चौड़ा है, वो 6 फीट चौड़ा है, तो वो 6 फीट मैं यहाँ पे डायरेक्ट बैठा दिया हूं। अब हाइट, हाइट देखिए भैया, हम लोग यहाँ पे इतना मेहनत करके ये जो हाइट निकाले ना, ये इसीलिए निकाले थे वहां पे डायरेक्ट पुट कर पाए। तो हाइट हम लोग कितना निकाले थे एवरेज करके 5.166, वो बैठा दीजिए यहाँ पे।
5.166 फीट। अब ये आप फीट का ये साइन डालो या आप फीट लिख दो, जो भी आपकी मर्जी, ठीक है। अब एल बी एच पता है हम लोग को, वॉल्यूम निकालना है ना CFT में, तो कैसे निकलेगा वॉल्यूम इन CFT। देखिए आज मैं आपको वॉल्यूम चार तरीके से निकालना सिखाऊंगा। वॉल्यूम इन CFT भी बताऊंगा, वॉल्यूम इन क्यूबिक मीटर भी बताऊंगा, वॉल्यूम इन ब्रास भी बताऊंगा, वॉल्यूम इन टन भी बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग वॉल्यूम इन CFT निकालना सीख लेते हैं, ठीक है। तो वॉल्यूम इन CFT कैसे निकलेगा, L into B into H कर दीजिए, कितना आएगा। L मेरा कितना है यहाँ पे 9.625, 9.625 फीट मल्टीप्लाई ब्रेथ कितना है 6 फीट, तो ये 6 फीट, हाइट कितना है 5.166, 5.166 फीट, मल्टीप्लाई कीजिए, ये आ गया आपका 298.33। तो ये इतना CFT हो गया, इतना Cubic Feet, ठीक है। फीट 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 मतलब CFT, Cubic Feet. अब हम लोग निकालेंगे क्यूबिक मीटर में, तो क्यूबिक मीटर में कैसे निकलता है, आप लोग ये रिलेशन जानते हो। एक क्यूबिक मीटर में होता है हमारा 35.3147 CFT, एक क्यूबिक मीटर में होता है हमारा इतना Cubic Feet. तो देख लीजिए हम लोग Cubic Feet तो ऑलरेडी निकाल के रखे हैं, इसका मतलब क्या है, इतना Cubic Feet में एक क्यूबिक मीटर होता है, तो इतना Cubic Feet में कितना क्यूबिक मीटर होगा। जो भी आपका Cubic Feet में आया है ना उसको बैठाइए और उसको डिवाइड कर दीजिए आप ये वाले फैक्टर से, 35.3147 से, 35.3147 से। देख लेते हैं कितना आ रहा है। ये आ गया आपका 8.448 क्यूबिक मीटर, ठीक है। अब हम लोग जान लेते हैं ब्रास में, मतलब अगर पूछेगा कोई कि कितना ब्रास इसमें सैंड है आपका, तो ये रिलेशन आप यहां पे याद रखिएगा कि एक ब्रास में होता है आपका 100 CFT। तो यहां पे आपका कितना CFT है टोटल 298.336 ना, इसको आप क्या करोगे 100 से डिवाइड कर देना तो आपका वो ब्रास में निकल जाएगा। तो चलिए करके देख लेते हैं, 298.336 डिवाइडेड बाई 100, तो ये आपका आ जाएगा 2.983 ब्रास, ठीक है, 2.983 ब्रास। तो ब्रास में भी निकल गया। अब आप लोग जानना चाहते हो कि इसमें जो सैंड है भैया वो हमको टन में बताइए या KG में बताइए, तो वो कैसे निकलेगा। तो टन में निकालने का आपको फॉर्मूला पता है ना। सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि क्यूबिक मीटर वाला जो वैल्यू है ना वो जानना होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, टन वॉल्यूम इन टन का फॉर्मूला क्या होता है, volume in cubic metre multiply by density of sand, density of sand.
ये आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको जो भी आंसर मिलेगा ना वो केजी में मिलेगा, ठीक है। अब उसको जब थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे तो वो टन में आ जाएगा। तो चलिए डाल के देख लेते हैं। तो volume of sand in cubic metre कितना हम लोग निकाले थे यहाँ पे, eight point four four eight, eight point four four eight इतना क्यूबिक मीटर, ठीक है। अब डेंसिटी ऑफ सैंड तो देखो हम लोग बल्केज पर डिपेंड करता है, ये तो एक्सपेरिमेंट करके आपको निकालना होगा, लेकिन जनरल में मान लेता हूं यहाँ पे सोलह सौ रुपये, ठीक है, सोलह सौ KG पर एम क्यूब, सोलह सौ केजी पर एम क्यूब, तो सोलह सौ मैं मान लेता हूं यहाँ पे। इसको आप मल्टीप्लाई कर दो कितना आएगा, इसको आप मल्टीप्लाई कर दो तो ये आएगा आपका one three five one six point eight, इतना क्या, इतना केजी आया ये, ठीक है, इतना केजी। और जैसे ही इस केजी को आप थाउजेंड से डिवाइड कर दोगे तो ये टन में निकल जाएगा, तो इसको आप थाउजेंड से डिवाइड कर दो। अब जब इसको थाउजेंड से आप डिवाइड कर दोगे तो ये आपको मिल जाएगा, ये आपका आ जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए मैं लिख दे रहा हूँ thirteen point five one six ton, ठीक है। यहाँ पे नीचे दिखता नहीं आप लोग को, इसलिए मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ thirteen point five one six ton. Thousand से डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ गया। तो ये प्रॉपर तरीका है एक हाईवे का, जो भी सैंड है ना उसके अंदर में वो कैसे निकालोगे साइट पे रह के, तो ये प्रॉपर तरीका है। और ये लंबा प्रोसेस था, डिटेल में बताया हूं, इसलिए थोड़ा वीडियो बड़ा हो गया। तो अगर ट्रक है जिसका क्या है कि इधर भी वर्टिकल है और इधर भी वर्टिकल है, उसमें आप लोग कैसे मेजर करोगे उसका जो डिटेल लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूं, वो वीडियो भी आप जाके देख लेना। तो अब बारी आती है आप लोग को स्क्रीनशॉट लेना, मुझे पता है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो वीडियो कैसा लगा है जरूर बताइएगा, और आपको कुछ नहीं करना है, जिसको शेयर करना है। जो भी नॉलेज है ना उसको बांटना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अभी के टाइम में, क्योंकि जॉब को लेके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो चुका है, सबके पास स्किल नहीं है, नॉलेज नहीं है। तो मैं अगर यहाँ पे कुछ फ्री में आप लोगों को बताता हूँ तो प्लीज़ उसको शेयर कीजिए। चैनल को कुछ नहीं करना होगा, चैनल को शेयर नहीं करना होगा, लेकिन वीडियो शेयर कीजिए ताकि सबको यहाँ से सीख पाए। आज के लिए इतना ही है, नेक्स्ट वीडियो में फिर क्वेश्चन लेके आऊँगा आप लोग के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।